नमस्कार और अभी एक चर्चा चल रही है कि इगोरिस्ट मिच तो निकल गया है लेकिन अब अगला कौन कोच आएगा अब देखिए वो इंडियन भी हो सकता है फॉरिनर भी हो सकता है यह डिपेंड करता है टेकनिकल कमेटी को क्या लगता है कि हमारे इंडियन फुटबॉल क के लिए कौन सा कोच सही रहेगा वो अपॉइंट करेंगे और कुछ दिन में कुछ नाम भी देखने को मिल सकते हैं अब देखिए मैं यहां पर डिसकस्य करने वाला हूं कि कोच देखिए जो भी आएगा एक्सपिरियन्स वाला होगा बहुत अच्छा नाम हो सकता है या कु कि मैं को इस देख के लिए कुछ काम करना है तो वो एक चीज है कि उनको एक supply chain मिलना चाहिए नीचे से कि उनको players मिलते रहें तभी टीम के लिए कुछ अच्छा कर पाएं अब देखिए जो भी कोच आएगा well qualified well experienced और हो सकता है कि बहुत सारी ऐसी abilities हो उसके पास कि हमको ऐसा लगेगा कि पता नी इंडिया को कहा लेके चाहेगा लेकिन मैं समस्ता हूं कि कुछ ऐसे कुछ characteristics उसके अंदर होने ही चाहिए जो कि एक ऐसे coach है जिनके अंदर मैंने देखे और उन्होंने कुछ करके भी दिखाया है और मैं उनको एक example group में आप लेके चल रहा हूं क्योंकि जिस country की football कुरों ने बढ़ाया उसकी स्थिती भी सेम हमारे जैसे ही थी लेकिन उसकी football कुरों ने काफी grow कर दिया तो मैं बात कर रहा हूं पार खांग CEO की जो की South Korea से है और इनको आप बहुत अच्छे से जानते है वियतनाव football के head coach रह चुके और वियतनाव football का golden era वो इन्ह सकता है तो देखिए वियतनाम के coach बनने से पहले पार्क जो है वो South Korea की senior team के assistant coach रह चुके थे और 2002 के world cup में जो same final ने पहुची तो उनकी team उस टाम वो assistant coach थे और under 23 team के head coach भी रह चुके थे वियतनाम आने से पहले तो देखिए मैं उनकी कुछ आपको बाते बताता हूं जो आ काम पर focus करते हैं, excuses पर focus नहीं करते हैं तो 2002 की बात है उस टाइम पर Asian Games होने वाले थे तो Korea का football association पार्क को अपना head coach बनाता है under 23 team के उस time तक पिछले दो साल में South Korea की under 23 team का कोई coaching staff ही नहीं था मतलब उनकी team उस टाइब से कभी ना prepare हुई ना कुछ हुई लेकिन उनको पर कारिभार दिये जाता है कि आपको Asian Games में team को लेके जाना है आप head coach है और Asian Games में time कितना होता है किवल दो महिने दो महिने बात जो Asian Games है आपको team बनाना है उनको prepare करना है और आपसे अपेक्छाएं भी बहुत है association को कि आपको कुछ करके दिखाना है तो यहाँ पर पार्क वो responsibility को लेते हैं team बनाते हैं preparation करते हैं और Asian Games में जाते हैं 2002 के और आप जानके हरान रहेंगे कि वो semi final ता कहुचते हैं और bronze medal जीत कर लेके आते हैं South Korea के लिए और मैं आपको एक और हरानी की बात यह बताना चाहूँगा कि Korea Football Association ने जो उनको hire किया था under 23 team के लिए उसमें उनको salary नहीं दी थी तो भी उन्होंने काम किया तो लोगोंने काफी criticize किया था association को कि आपने बिना उनको contract paper पे sign के आपने उनसे काम करवाया उनको salary नहीं थी तो यह भी एक बात है तो इसमें आप समझे कि उनको बस काम करना चाहते थे और football को आगे लेके जाना चाह दूसरा character होना चाहिए willing to work तो पार्क जो है South Korea की national team से निकलते हैं और 2005 में South Korea का के लिक का club है उसको sign करते हैं और उस season वो club को fourth number पे finish भी करवाते है टेबल में लेकिन वहाँ पे कुछ internal कुछ conflict होते हैं उनके club के साथ तो club को छोड़ देते हैं दैनो दूसरे के लिक क्लब मे याते हैं 2007 से 2010 तक उस club में रहते हैं लेकिन एक भी trophy नहीं जीत पाते हैं final तक भी पहुँचते हैं तो trophies नहीं जीत पाते हैं और performance भी उतना सही नहीं आता है तो club उनको निकाल देता है तो इस time पे हो क्या करते हैं क्योंकि already एक बड़े coach तो थे वो लेकिन वो क्या करते है वो एक second division club की तरब चले आते हैं कि मैं second division में जाता हूँ वहाँ पे और अपने आपको प्रूव करता हूँ 2012 से 2015 तक उस second division club में रहते हैं और उस club को second division का champion बनाते हैं then एक इतना high profile coach बनने के बाद भी वो 2017 में एक और अनुखा कदम उठाते हैं वो third division club में चले आते हैं South Korea के और उस club में जाके वहाँ पे उस time पे national league championship होती थी उसका winner बना देते हैं उस club को और उनको best manager का award भी मिलता है उस season में तो इतना मतलब क्या सोचे South Korea के national team से लेके third division में coaching देना ये क्या है ये willing to work है मतलब काम पे focus करना है काम करना चाहता हूँ मैं then अगला characteristic है taking national interest as priority अब देख उनकी वाइफ थी उन्होंने उनको ऐसे suggest किया कि आप क्यों नहीं South East Asian countries में जाईए वहाँ पे coaching करिए थोड़े new challenges लीजे या आपके career के लिए अच्छा हो सकता है तो पार्क इसके लिए अगरी कर आते है चलिए South East Asian countries में जाते है अब उनकी जो वाइफ ही होती है वो क्या कर पार्क को बाद में पता चलता है कि वियतनाम टीम उनको पहले से ही लेना चाहती थी जब वो South Korea में coaching दे रहा थे तो ये सुनके वो surprise हो जाते है तो अब उनका बलकुल पक्का हो जाता है कि वो वियतनाम कंट्री में जा रहा है लेकिन वो वियतनाम जाते है उससे पहले उस country कांट्री की पूरी research करके जाते है कि यहां पर में को काम कैसे करना है यही था उनका पहला national interest की इस country की football को में के उपर लेके जाना है तो उसको एक अपना ही देश मान के चलना है तो जब वो वियतनाम आये तो उन्होंने कुछ काम करे वियतना football team के लिए जो कि मैं आपको ब तो वो अपने players को defend करते थे मतलब जैसे अगर कोई weakness इसके उपर सवाल कर रहा है तो defend करते थे वो अकसर press conference में कहते थे कि जो वियतनाम के players है उनके पास special abilities है जो की pace है, strength है और techniques है तो ऐसा कहें कि वो अपने players का होसला ही बढ़ाते थे और पूरी country के सामने अपने players की अपन अच्छी तरह से देते थे कि वियतनाम के players भले height में छोटे है परोभत quick है बहुत smart है और मेरी जो strategy है उसको बहुत ही easily understand करते है और बहुत ही easily adopt भी कर जाते है जिसके कारण मुझे team को अच्छा बनाने में काफी help मिल रही है तो ऐसा कहें कि अपने players को कितना confident feel कराते थे कि मतलब आप अच्छे हैं तो उनके players जो है और जादा महनत करते थे और उनकी chemistry भी और strong हो रही थी अब वियतनाम के players जो थे upper body में थोड़े weak थे तो जब वियतनाम के coach बने तो उन्होंने upper body gym sessions चालू करे टीम के लिए कि जब आप tackle करने जाया है तो आपकी upper body strong रहे तो ये थ face mask लगाया था और face mask के उपर क्या होता है कि उनकी country का logo था वियतनाम का तो पार्क जो है हर player के पास जा जाके सिर्फ ये चेक कर रहे थे कि आपने mask सहीं तो लगाया ना कहीं logo उल्टा सीधा तो नहीं दिख रहा है तो mask सहीं है कि नहीं इतनी भी बारिक detail पर जा रहे थे कि country की कहीं पर image down नहों जाए तो ये था उनका national interest के लिए काम कर रहा है कि ये country भी मेरी ही country है इसको मैं जितना उपर लिजाओंगा मेरी country को लिजा रहा हूं तो ये characteristic भी होना चाहिए जो भी Indian football team का coach बनता है अगर foreign का बनता है या इंडिया का बनता है बनता इतना देश से प्य भाई की जैसे उन्होंने मुझे देखना चाहिए इस टाइप एक role model मैं उनकी आखों में बनना चाहता हूं तो इस तरह से काम करते थे भले pitch पे बहुत चिला रहे है डाट रहे है कुछ भी कह रहे है लेकिन फील्ड के बाहर आते ही उनका जो बॉंड था एक बड़े भाई गया था जब वर्ल्ड कप qualifying match था इनका चाइना से उस match में हार गय थे तो इन्होंने इतनी आपस में मेहनत करी थी ना कि वो match के बाद रो पड़े मतलब वर्ल्ड कप qualifying का match हारने के बाद हम भी तो हारते मैच थे लेकिन आपने कभी ऐसा देखा हमारे players को या हमारे coach को लेकि इस आप कह सकते हैं कि उनकी country ने मिलकर ग्रो किया तो पार्क की कुछ यही चीजे थी यही कुछ characteristic थे जो उन्होंने अपना है और वियतना फुटबॉल को ग्रो करने में बिल्कुल सब कुछ कारगर साबीत हो है मतलब उन्होंने हर लेवल प काम किया यूथ लेवल के लिए ग्रो करने में और आज भी वियतनाम में रह रहे हैं जो आप एज एडवाइजर एक क्लब के लिए काम कर रहे हैं और वो क्लब जो है एक छोटा क्लब है तो पार्क की आप एक चीज देखिए कि वो हर उस इनसान को या हर उस और्गनाजिसम को इंप्रू करना चाहते है जो आगे सच में बढ़ना चाहता है, रिल में दिल से बढ़ना चाहता है तो वो भी उसके साथ connect होके काम करते है तो ऐसे कुछ characteristic हमको वी देखना है जो भी हमारे coach आएगा उसके अंदर अगर ऐसे characteristic रहना तो वो ना सिरफ Indian FOOTBOL team जो senior team उसके लिए काम नहीं करेगा, वो youth level प कितने coaches किया तो उन्होंने कभी ऐसे discussion किया होगा development को लेके नहीं किया कभी नहीं किया तो यही बात है तो यह होता है कि एक coach के अंदर characteristics अगर है कि सच में देश की football को लेके जाना चाहता है तो ऐसे characteristics तलाशने चाहिए यह एक मेरा opinion है जो मैंने पार्क के अंदर देखा वो मैं हमारे देश के जो भी coach बनेंगे उनके अंदर भी देखना चाहता हूँ क्योंकि मैं अपने देश की football को भी उचाहिए उपर देखना चाहता हूँ तो आपके क्या thoughts से इस बात पर आप जरूर जरूर कमेंड में लिख के बताएगा या आपके कुछ अधर कुछ आप opinions देना चाहिए coach को लेकर की आप क्या characteristics देखना चाहते हैं हमारे देश के head coach में तो आप जरूर कमेंड में लिख के बताएगा और इसी तरह आप Indian football को support करते रहिए बहुत शुक्रे वीडियो देखने के लिए जहिन चैमार